पांडवों द्वारा पिता का मांस खाने के संबंध में दो मान्यता प्रचलित है। प्रथम मान्यता के अनुसार जब पांडु की मृत्यु हुई तो उसके मृत शरीर का मांस पांचों भाइयों ने मिल बांट कर खाया था। उन्होंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि स्वयं पांडु की ऐसी इच्छा थी। चूंकि उसके पुत्र उसके वीर्य से पैदा नहीं हुए थे, इसलिए पांडु का ज्ञान कौशल उसके बच्चों में नहीं आ पाया था। इसलिए उसने अपनी मृत्यु पूर्व ऐसा वरदान मांगा था कि उसके बच्चे उसकी मृत्यु के पश्चात उसके शरीर का मांस मिल बांट कर खा ले, ताकि उसका ज्ञान बच्चों में स्थानांतरित हो जाए।
एक अन्य मान्यता के अनुसार सिर्फ सहदेव ने पिता की इच्छा का पालन करते हुए उनके मस्तिष्क के तीन हिस्से खाए। पहले टुकड़े को खाते ही सहदेव को इतिहास का ज्ञान हुआ, दूसरे टुकड़े को खाने पे वर्तमान का और तीसरे टुकड़े को खाते ही भविष्य का। यही कारण था कि सहदेव पांचों भाइयों में सबसे अधिक ज्ञानी था।
और इससे उसे भविष्य में होने वाली घटनाओं को देखने की शक्ति मिल गई थी। ऐसे ही रोचक फैक्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।